नमस्कार दोस्तों, Health Samanya Gyan की यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि बिना कुछ खाए भी कैसे बढ़ जाता है वजन और आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, आपने लोगों को अक्सर यह कहते हुए सुना होगा कि बहुत कम खाने के बावजूद भी मेरा वजन कम नहीं होता। आमतौर पर लोग, खासकर लड़कियां, अपना वजन कम करने के लिए कम खाना शुरू कर देती हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं केवल डाइटिंग करने या खाना कम खाने से वजन नहीं कम होता बल्कि बढ़ जाता है। आइए जानें आखिर क्यों खाना कम खाने से भी वजन कम नहीं होता। पहला, भोजन की गुणवत्ता। वजन कम करने के लिए केवल और केवल भोजन की मात्रा ही नहीं बल्कि उसकी गुणवत्ता भी काफ़ी मायने रखती है। अगर आपका ध्यान केवल इस बात पर है कि आप कितना खा रहे हैं और क्या खा रहे हैं, इस बात से आप पूरी तरह से बेखबर हैं, तो आपका वजन कम नहीं होगा। असल में वजन का घटना या बढ़ना आपके खाने पीने पर निर्भर करता है और ये कई एक्सपेरिमेंट में भी साबित हो चुकी है कि वजन कम करने के लिए लाइफस्टाइल में बदलाव लाना जरूरी होता है और लोग बिना नॉलेज के वजन कम करने के लिए कम खाना शुरू कर देते हैं, जबकि खाना कम खाने से कोई खास फर्क नहीं पड़ता। दूसरा, शारीरिक रूप से एक्टिव ना होना। आपके बॉडी का एक्टिव रहना वजन कम करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप शारीरिक रूप से अधिक सक्रिय नहीं हैं तो आपका वजन कम होना मुश्किल है। मशीनों ने हमारी ज़िंदगी को आसान बनाया है, लेकिन साथ ही साथ इन्होंने हमें काफ़ी हद तक आलसी भी बना दिया है। आजकल कंप्यूटर, टीवी, मोबाइल पर ही हमारा ज़्यादा वक्त बीतता है। ऑफिस में काम करने वाले लोग तो सारा सारा दिन कुर्सी पर बैठ के ही बिता देते हैं। ऐसे में वे बिल्कुल भी घूम फिर नहीं पाते। ये स्थिति वजन बढ़ने का एक बहुत बड़ा कारक है। कई लोग तो सीट पर बैठे बैठे ही भोजन करते हैं, इससे भी आपके पेट पर चर्बी बढ़ने लगती है। इसलिए यह बहुत ज़रूरी है कि आप भोजन करने के कुछ देर बाद सैर के लिए ज़रूर जाएं। तीसरा, डाइटिंग अपनाना। डाइटिंग वजन कम करने का सबसे आसान तरीका माना जाता है। अक्सर लोग वजन कम करने के लिए इसी राह को अपनाते हैं, लेकिन डाइटिंग वजन कम करने का कोई रामबाण इलाज नहीं है। कई लोग सही प्रकार से डाइटिंग नहीं कर पाते और कई बार ऐसा भी देखा गया है कि डाइटिंग के बाद लोगों का वजन फिर से बढ़ना शुरू हो जाता है। तो डाइटिंग से बेहतर है कि आप पौष्टिक भोजन पर ज़्यादा ध्यान दें। और एक बात को ध्यान में रखिए, वजन कम करने का कोई क्रैश कोर्स नहीं होता। चौथा, खाने के बाद पानी पीना। भोजन के अंत में पानी पीने से भी आपका वजन बढ़ सकता है। वजन कम करने के लिए या फिर उससे बचने के लिए भोजन के अंत में बहुत सारा पानी पीना उचित नहीं है, बल्कि आधे या एक घंटे बाद ही पानी पीना चाहिए। इससे पेट और कमर पर मोटापा नहीं चढ़ता, बल्कि मोटापा हो भी तो कम हो जाता है। पांचवा, व्यायाम ना करना। आजकल की भागदौड़ भरी ज़िंदगी में लोग आलस के चलते एक्सरसाइज नहीं करते, नतीजन कम खाने के बावजूद भी उन लोगों का वजन बढ़ते ही रहता है। वजन बढ़ने के कई और भी कारण हैं, जैसे अधिक सोना, लेट कर खाना, खाने के बीच पानी पीना, बहुत अधिक तनाव लेना, लंबे समय तक दवाइयों का सेवन इत्यादि। हालांकि वजन को कंट्रोल करना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन आप संतुलित जीवन शैली अपनाकर ऐसा कर सकते हैं। इसके लिए आपको डाइटिंग भी नहीं करनी पड़ेगी और कुछ अतिरिक्त प्रयास करने की भी जरूरत नहीं होगी। तो दोस्तों, ये थे वे कुछ सबसे महत्वपूर्ण बातें जो ये सच्चाई जानने में मदद करते हैं कि बिना कुछ खाए भी कैसे बढ़ जाता है वजन। इन ज़रूरी बातों पर ध्यान दें और अपने जीवन को सुखमय बनाइए। आशा करते हैं कि आपका जीवन मंगलमय हो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट व शेयर करना ना भूलें और अगर आपने हमारे YouTube channel health Samanya Gyan को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों।